हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Studycoach91 YouTube channel में। दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है अभी अभी अमर उजाला की वेबसाइट पे। यहाँ पर आप सभी लोग डेट एंड टाइम देख सकते हो, 16 अप्रैल 2022 आठ बज के बावन मिनट पे ये जो है पोस्ट को अपडेट किया गया है। दोस्तों इसमें क्या अपडेट है पूरी आप लोगों को जानकारी मिलेगी, तो वीडियो के साथ पूरा अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। और ये बातें जो है पूरी स्टूडेंट्स को, सभी Bteup स्टूडेंट्स को ज़रूर जाननी चाहिए। कुछ जो है यहाँ पर ध्यान दीजिए, 10 राजकीय पॉलिटेक्निक बनेंगे CENTRE of excellence, ठीक है भैया, 10 कॉलेज को CENTRE of excellence बनाया जाएगा। CENTRE of excellence में क्या फैसिलिटी रहेगी, क्यों बनाया जाएगा, ये सभी जानकारियाँ, कौन कौन से जो है कॉलेज की बनाने के लिए बात हो रही है, ये सभी जानकारी आप लोगों को जो है इस वीडियो में जानने को मिलेगी। तो यार बने रहिएगा वीडियो के साथ में। विभाग तैयार कर रहा प्रस्ताव, ठीक है, चलिए देखते हैं इसको विस्तार से। आप लोगों का मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के 10 राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थानों को जो है CENTRE of excellence बनाया जाएगा। इन संस्थानों को प्रदेश के मॉडल संस्थानों के रूप में प्रदर्शित करने की योजना है। प्राविधिक शिक्षा मंत्री आशीष पटेल ने अधिकारियों को जो है जल्द से जल्द प्रस्ताव बनाने की निर्देश दिए हैं। उसके बाद में प्राविधिक शिक्षा निदेशालय के अधिकारी पूर्वी, मध्य, पश्चिमी और बुंदेलखंड प्राविधिक शिक्षा क्षेत्रों से जो है दो दो संस्थानों को सूची में शामिल करने की तैयारियां कर रहे हैं। भैया सभी जोन में एक जोन से जो है दो संस्थान को यानी कि दो कॉलेजों को जो है बनाने की तैयारियां की जा रही हैं, ठीक है। संस्थानों के चयन के बाद जो है उन उनमें जो है AICTE की ओर से बताई गई कमियों को दूर किया जाएगा, ठीक है भैया, चयन किया जाएगा, उसके बाद में AICTE की तरफ से जो भी अगर कमी उसमें बताई जा रही है तो उसको दूर किया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों ध्यान दीजिए, CENTRE of excellence बनने से जो है कौन सी फैसिलिटी मिलेगी, क्या उपलब्ध होंगी सुविधाएं, ठीक है। CENTRE of excellence के रूप में जो है विकसित होने जा रहे पॉलिटेक्निक संस्थानों में छात्रों के लिए आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध होंगी, ठीक है। इन संस्थानों में जो है वाईफाई, भाई जिस भी कॉलेज को CENTRE of excellence चूज किया जाएगा वहां पर जो है इन संस्थानों में wifi, e library, placement cell, सभी लैबों में उपयुक्त यंत्र, स्मार्ट और वर्चुअल क्लासरूम, लैंग्वेज लैब और इनोवेशन सेल आदि बनाई जाएंगी। साथ ही शिक्षकों की कमी भी दूर की जाएगी। अगर शिक्षक की कमी है वहाँ पर यानी कि टीचर्स की, तो उसको भी दूर की जाएगी। तो भैया जो जिस भी कॉलेज को CENTRE of excellence में चूज किया गया तो उस कॉलेज में पढ़ रहे सभी स्टूडेंट्स की काफ़ी भैया अच्छी बात है, ठीक है, और काफ़ी अच्छी खुशखबरी है उन लोगों को भाई सभी नॉलेज और सभी सुविधाएं मिलेगी, ठीक है। अब इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ बनाए जा सकते हैं सेंटर, ठीक है। निदेशक प्राविधिक शिक्षा मनोज कुमार ने बताया कि विभाग द्वारा 10 संस्थानों को जो है CENTRE of excellence बनाने की तैयारी चल रही है। इसके अंतर्गत बनने वाले सेंटर्स के लिए ऐसे स्थानों का जो है चयन किया जाएगा जहां प्रदेश के विभिन्न हिस्सों और प्रांतों के छात्र आसानी से पहुंच सके।
उन्होंने आगे बताया कि कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद, प्रयागराज, झांसी, वाराणसी, गोरखपुर और आगरा के संस्थानों को जो है CENTRE of excellence बनाए जाने की योजना है। दोस्तों हमने जितने भी डिस्ट्रिक्ट के नाम बताई है वहाँ के सेंटर, वहाँ के जो है कॉलेज को CENTRE of excellence बनाए जाने की योजना बन रही है, ठीक है। अगर आप इन सभी डिस्ट्रिक्ट में से हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि अब आप लोगों को जो है बहुत ही जल्द बहुत ही बढ़िया फैसिलिटी मिलने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि अब भैया जब ही CENTRE of excellence बन जाएगा तो उसके बाद में आप लोगों को हमने बताया कौन-कौन सी सुविधाएं मिलेंगी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये सभी कॉलेजों में भाई सुविधाएं मिलनी चाहिए, ठीक है। इससे जो है काफ़ी अच्छा रहेगा और आगे चल के स्टूडेंट्स को काफ़ी फ़ायदा भी होगा, ठीक है। तो दोस्तों यही अपडेट आ रही है आज के, अभी अभी जो है अपडेट हुआ है अमर उजाला की वेबसाइट पे। आशा है दोस्तों आज के न्यूज़पेपर में शायद ये आया होगा, अदरवाइज कल के न्यूज़पेपर में आप लोगों को देखने को मिल सकती है, ठीक है। बाकी दोस्त इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग इसे पढ़ना चाहते हो, फिलहाल ये न्यूज़ में इतना ही था। अगर और भी आप लोग पढ़ना चाहते हो इस खबर को खुद जा करके, तो अमर उजाला की वेबसाइट पर जा करके वहाँ से आप सभी लोग पढ़ सकते हो। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।